नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आप सब लोगों का अपने चैनल के ऊपर। बेटा आज की वीडियो में हम एक ऐसे इंसान के बारे में बात करने वाले हैं जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का एक चमकता सितारा था, जो हमारे देश के लिए शहीद हो गया। ठीक है, यस बच्चों, आज हम बात करेंगे captain saurabh kalia के बारे में। पिछली वीडियो हमने बनाई, उसके अंदर आए मेंशन कि captain saurabh kalia के साथ क्या हुआ था, तो बहुत लोगों ने कमेंट किया कि सर हमें बताइए captain saurabh kalia के बारे में क्या हुआ था, कैसे हुआ, कैसे कारगिल वॉर में उनके वो जो है शहीद हो गए। तो इनकी लाइफ जर्नी के ऊपर आप एक स्टोरी जरूर बनाइए। और ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो ये सोचते हैं कि फौज में मौज है। ठीक है, जिन्होंने टाइटल दे रखा है ना कि भैया फौजी जो है अच्छी तनख्वाह है, ऑफिसर बन जाओ बहुत बढ़िया है, या फौज हमारे लिए क्या करती है, तो उनके मुंह पे एक करारा थप्पड़ पड़ेगा यहाँ पर कि भैया फौजी बनना कितना आसान है, आज पता लग जाएगा आपको। ठीक है, तो आज बात करेंगे captain saurabh kalia के बारे में। जन्म तिथि उनतीस जून उन्नीस सौ छिहत्तर, बॉर्न इन अमृतसर पंजाब। ठीक है, अमृतसर पंजाब में जन्म हुआ। स्कूलिंग इनकी पालमपुर से हुई, D A V public school Palampur Himachal Pradesh से। बचपन से ही फौजी बनने का शौक, क्योंकि देखो जितने भी आर्म्ड फोर्सेस के बढ़िया बढ़िया ऑफिसर्स हैं ना, उनका बचपन से ख्वाब रहा है कि यार फौज में जाना है, देश के लिए कुछ करना है। वैसे ही saurabh kalia जी थे, फौज में जाना था, अच्छा जुनून था, क्लियर करना है। पेपर में बैठे एनडीए में, अनफॉर्चुनेटली नहीं प्रिपेयर थे, accepted his mistake, N D A qualify नहीं हुआ। अगली बार सोचा कि ग्रेजुएशन करने के बाद C D S E hundred and one percent निकालूंगा। फर्स्ट अटेम्प्ट में रिटन क्लियर किया, फर्स्ट अटेम्प्ट में ssb क्लियर किया। ठीक है, C D S E I M A join करी। उसके बाद बारह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को he got commissioned. ठीक है, बारह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को he got commissioned. First posting जो हुई कारगिल सेक्टर में हुई, फोर्थ जाट रेजिमेंट के अंदर। ठीक है, और कुदरत का कमिश्नर देखो आप कि अगले ही साल उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल वॉर छिड़ी। यंग लेफ्टिनेंट, गरम खून, सब लोग प्रेशर में थे कि भैया कारगिल वॉर पाकिस्तानी आर्मी कोशिश कर रही थी कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं से एम्पावर कर लो इंडियन आर्मी को। उस समय lieutenant Saurabh Kalia was the first officer जिसने ये बात बोली कि सर पाकिस्तानी आर्मी की सबसे ऊंची पोस्ट बजरंग पोस्ट को हम टारगेट करते हैं। तेरह हजार से चौदह हजार फीट के ऊपर पोस्ट थी वो, ठीक है, हाईएस्ट पोस्ट थी। अगर वो इंडियन आर्मी कैप्चर कर लेती तो कारगिल सेक्टर यूं हाथ में था। तो उन्होंने कहा नहीं सर, मुझे सिर्फ चार लोगों की जरूरत है, चार से पांच लोग मेरे साथ हो तो I can do this. Officer ने कहा ठीक है भाई saurabh kalia जी आप जाइए। Along with his four men, four soldiers दिए गए उन्हें साथ, उनकी कंपनी ट्रूप्स चल पड़े बजरंग पोस्ट की तरफ। पैंतीस से ज्यादा लोग मारे हमारे इन पांच जवानों ने, ठीक है, पैंतीस से ज्यादा।
उसके बाद अब देखो वॉर है तो उधर से भी गोलियां चलेंगी चलेंगी उधर डेढ़ सौ लोगों की पाकिस्तानी आर्मी ने इन पांच लोगों को जो है घेर लिया, because खतरा था बजरंग पोस्ट अगर इंडिया के पास उस समय आ जाती तो सारा खेल वहीं समाप्त था। तो डेढ़ सौ लोगों की कंपनी ने कैप्चर किया इन पांच लोगों को और पंद्रह मई नाइनटीन नाइंटी नाइन को जो है लेफ्टिनेंट saurabh kalia जी और उनके साथ जो चार सोल्जर थे उनको जो है बंधक बना लिया गया, प्रिजनर्स ऑफ वॉर जिनको आप जानते हैं वो कर लिया गया। अभी पंद्रह मई को हमारे पास ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई थी, कोई इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं थी इंडिया की कि हमारे जो saurabh kalia जी है वो पाकिस्तानी आर्मी के साथ है। बट अगले दिन सोलह मई नाइनटीन नाइंटी नाइन को पाकिस्तानी रेडियो के थ्रू शाम के साढ़े छह बजे ये इंफॉर्मेशन बाहर निकली कि जो saurabh kalia जी है और उनके साथ चार लोग, चार सोल्जर्स जो है पाकिस्तानी आर्मी की कैद में है एज प्रिजनर्स ऑफ वॉर। तो पूरे देश में खलबली मची कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया, ठीक है। काफी कोशिश हुई वापस लाने की, बट अनफॉर्चुनेटली आप सब लोग पाकिस्तान का स्वभाव तो कब से जानते ही है, लड़ाई के बाद, कारगिल सेक्टर के बाद ही ये चीज जो है उन्होंने सोचा कि अब ये इंडिया जो है इनकी कमजोरी सिर्फ ये पांच लोग हैं, इनको हम लोग जाने नहीं देंगे, ठीक है। तो इतनी बेतुकी की बातों की वजह से ना बहुत गलत किया गया एंड लगभग पंद्रह मई से सात जून नाइनटीन नाइंटी नाइन तक टोटल बाईस दिन तक इतना घटिया तरीके से टॉर्चर किया गया उन पांच जवानों को हमारे। जब बॉडी मिली, ठीक है, नौ जून नाइनटीन नाइंटी नाइन को जब एन के कालिया जी जो saurabh kalia जी के फादर हैं उनको जब बॉडी दी गई saurabh kalia जी की वापस, तो पूरे शरीर के ऊपर सिगरेट के निशान, हाथ कटा हुआ, जीभ कटी हुई, लिप्स कटे हुए, सारे ऑर्गन्स, आंख बाहर निकाली हुई, ठीक है। तो इस हालत में बॉडी जो है पाकिस्तानी आर्मी ने हमें जो है वापस करी थी, ठीक है। जब उनसे सवाल किया गया कि ये ये कैसे इंसान के रूप में आपने हमारे लेफ्टिनेंट साहब को वापस भेजा है, तो उन्होंने क्या आंसर दिया कि साहब वहां तो जंगल था जहां पर इनको रखा गया था, वहां शेर शूर भी थे, चीता भी थे, उन्होंने खा लिया, ठीक है। ऐसे तो यार शेर चीता भेड़िया भी नहीं खाता है इस हालत में तो, ठीक है, जितना गलत तरीके से टॉर्चर किया गया। जिनीवा कन्वेंशन यहाँ पर फॉलो नहीं हुई, कुछ डर्टी पॉलिटिक्स की वजह से इंडिया जो है अपने ब्रेव हार्ट वापस लाने में नाकामयाब रहे। फिर उसके बाद हमारे एन के कालिया जी जो फादर ऑफ saurabh kalia जी थे, ही ट्राइड अ लॉट। दो हज़ार चार में दोबारा से ट्राई किया नाइनटीन नाइंटी नाइन के बाद कि शायद अब इंसाफ मिल जाए। दो हज़ार आठ में दोबारा से ट्राई किया कि अब इंसाफ मिल जाए। दो हज़ार चौदह में फिर से ट्राई किया कि इस बार शायद इंसाफ मिल जाए, बट नहीं, कुछ दोबारा से डर्टी पॉलिटिक्स की वजह से ये चीज जो है पॉसिबल नहीं हो पाई और आज तक हमारे कैप्टन साहब को आज तक इंसाफ नहीं मिला। और बहुत और सबसे बुरी बात क्या है कि हम देशवासियों को, ज्यादा से ज्यादा बच्चों को ये चीज पता ही नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है कि captain saurabh kalia जी हैं कौन, दुनिया को पता ही नहीं है इसके बारे में। तो मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा ये वीडियो को आप शेयर करिए, एटलीस्ट जितना आप कर सकते हो उतना सर्कुलेट करिए, व्हाट्सएप मैसेजेस करिए, वीडियो को शेयर करिए, ताकि एटलीस्ट हमारे जो ब्रेव हार्ट के बारे में जो स्टोरी मैंने बताई है दुनिया तक पहुंचे, पता चले कि ऐसे भी लोग थे। ठीक है, जरूरी नहीं जो लोग हमें दिख रहे हैं वही देश के लिए लड़ रहे हैं। जो आज भी बॉर्डर पर बहुत ऐसे सैनिक, बहुत ऐसे जवान हैं अभी भी जो हमारे लिए लड़ रहे हैं, उनकी कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है। जो गोलियां चला रहे हैं वहां पर पर्सनल दुश्मनी ना उनकी है ना हमारी है। वो किसके लिए लड़ रहे हैं? वो मेरे और आपके जैसे लोगों के लिए लड़ रहे हैं, ताकि हम सुकून की जिंदगी जी सकें। ठीक है, तो और एक चीज यहां पर इस वीडियो के थ्रू मैं उन लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूं जो लोग सोचते हैं फौज ने हमारे लिए किया क्या है, ठीक है, और फौज में तो बहुत आराम है, फौज में मौज है, तो उनको बेटा दो चीजें मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा। You have two options, rather मैं कहूंगा पूरे देशवासियों को मैं यहाँ पर दो ऑप्शन देता हूं, इधर बी अ फौजी और you should respect a फौजी। ठीक है, या तो फौजी बन जाओ तो इज्जत तो अपने आप करोगे, फौजी फौजी की इज्जत तो करता है because उसको पता है कि कितनी इज्जत ये इंसान डिजर्व करता है। दूसरा, आप इज्जत करो, ठीक है, अगर जो है, और गलत मत बोलो यार किसी के बारे में भी, किसी फौजी के बारे में तो खासकर तीन बार सोच लेना, ये वीडियो दोबारा देख लेना और गूगल करके देख लेना, पढ़ लेना हिस्ट्री के बारे में, captain saurabh kalia के बारे में, आपको जो है अच्छे तरीके से नॉलेज हो जाएगी। और दोबारा I hope कुछ भी गलत लिखने से पहले ना सौ बार सोचोगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप सब लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप शेयर करें और लाइक जरूर करना ताकि इसकी रैंकिंग थोड़ी बढ़े और लोग जो है ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को देखें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।